सबी को नमस्ते अभ्यास 2 के step 5 पे discussion चल रहा है और इसको लेकर हम अपने आप में observe कर रहे हैं इसको briefly recap करें तो अभ्यास 2 में हम स्वयम द्वारा शरीर को देखने का अभ्यास कर रहे हैं कि उसी क्रम में स्वयम और शरीर उन दोनों आफ्टिताओं को अलग-अलग पहचानने का हमने अभ्यास किया step 1 में step 2 में मैं और शरीर की भी जो आदान-प्रदान हो रहा है इसको हमने देखने का प्रयास किया और दिखता है कि यह सिर्फ सूचना का आदान-प्रदान हो रहा है इसमें कोई भूत ही रशानी का आदान-प्रदान नहीं हमने देखा कि इसका डिसेजरन का over the date 10 इंथा चाहिं शरीड की संकेत दे रहा हो जातां शरील में होने वाले सावेद्नाओं अपढ़ राहनं अल्टिमेटी डिसेजन तो मैं ले रहा हूं चैनल में कोई डिसेज़िए नहीं नहीं ए इस चीज़ को हम step 3 में observe करते रहे हैं, step 4 में हम इस बात को देखते रहे हैं कि मेरे और समेधना के मुझे दूरी है, तो ना तो मैं समेधना हूँ, ना समेधना में हूँ, ना समेधना मुझे है, समेधना मुझे से बाहर है, मेरे और समेधना के दूरी का मतलब मेरे और समेधन दैक्स पांडर करते हैं तो साम। तो यहाद्में। मिलगत्रृत को बसाइब प्रिवर्द नि परिवर्तन हो को सलिए क security सगी है और इन तीनों को ही म civilians प्रकिनग्रों पढ़ता हूं तॉल पर कर मैं इनको सब्स्राइब तो इसी बात को अब हम लोग विश्तार से यहां पर अबजर्ब को देखें, तो बाहर की कोई घटना हो रही है, उससे शरीर पे कोई प्रभाव पढ़ रहा है, वो घटना या तो दूसरे मनुस्री का विवहार है, या पी बहुत इसा निवस्तु में, शरीर पे प्रभाव प अपन होना, यह भाग शरीर का है, मेरा रोल वहां है, जहां पी यह नीचे का हिस्सा है, तो मैं समयता को पढ़ता हूं, यहां मेरा निवना है, मैं अपने संस्कार के साथ जोड़कर अर्च देता हूं, यहां भी मेरा निवना है, मैं उससे प्रभावित होता हूं, यह नही निर्वाह करता हूं और यह भाग मेरे अंदर ही हो रहा है अब मुझे अगर आउशक्ता लगती है कि बाहर एक्स्प्रेस करना है तो मैं शरील को संकेर देता हूं एक्स्प्रेशन के लिए नहीं तो नहीं देता हूं कि जैसा मैं शरील को संकेर देता हूं शरील ऐसा करता है और यहां जो चार चीज़े लिखने है तो इस बात को हम बारी किसा अबजर कर सकते हैं कि कोई भी एक्स्प्रेशन जब बाहर होता है इसके पहले इस सारी घटना है सारी क्रिया मेरे अंदर हो चुकी होती है जी इस बात को कल हम लोग अबजर करते रहें इसको लेकर आदी कि नहीं है कोई प्रशन हो तो रख सकते हैं तो प्रशन ऐसा था कि हमारे अतीत को हम कैसे उस पर प्रक्रिया करें और वो करना उपयोगी होगा या कैसे करना उपयोगी होगा आतीत में क्या प्रक्रिया करनी है इसे मुझे ऐसा दिख रहा है कि क्या मेरी मान्यता है यह एक अगर हम लिस्ट कर दें के अब तक जो हमने किया है उसमें हमारी क्या मान्यता है और उससे हमें कैसा मतलब फाइदा हुआ है उपयोग हुआ है या कभी-कभी परेशानी भी हुई है ऐसा कुछ हम अपने अतीत को प्रोसेस करना प्रॉम दा अंडरस्टेंडिंग मतलब समझ के इसाब से इसका उपयोग हो सकता है क्या और ऐसे कीजे तो वह उपयोग हो सकता है इससे इह होगा कि अतीत में जो भी घटनाय होई तो होगई बत जिन संसकार हो कि अधार पर हमने निर्ने लिया तो संसकारों को तो मुल्यांकन करेंगे उसकारerson के अभी वी हमारे अंदर बचे हुझ सकते हैं और उन्गे ही जब तक समझ्छ से रिप्लेश न हो जाएं वह तो बचे होने का संसकार कि छो मतलब तो संस्कार के रूप में देख सकते हैं अगर वो एक्सरसाइज करना है तो कि मितला हम जाकर मुल्यांकन करेंगे आप को दार ले तो मैं आप सकता हूं उसका बिर्फिर मुल्यांकन करेंगे तो मुझे ये जैसे बॉड़ी को जब मैं फील कर रहा था समेधना कर जो भी सरी के अंदर जो भी आंग है तो मुझे ये जानना है कि जो मैं है जो चेतना है हमारी वो शरीर के हर अंग में है या शरीर के बहार जो हम बोलते हैं पुंजा का राकार में है वैसी है देखे शरीर के अंग में है यह नहीं शरीर के साथ है तो उसका जो विस्तार है शरीर का जो अकार है उस पुरे अकार में फैला हुआ है चयतना के ऒज़ा हम सीधे में ही क्वालव खkelnा सब्सक्राइब तो आप टर explosive का कार में फैला हुआ तो फैला हुआ है कि कि इस अंग मैं zijn ऐसा नहीं Kate को पुरे अस्तान को स्तान हुआ है कि इसको अपने अब जेर कर सकते हैं नहीं मुझे यह पूछ है ना जैसे मैं अपने फेपड़े को देखता हूँ या किड्नी को देखता हूँ उसमें कुछ भी sensation होता है या कुछ भी महसूस होता है तो वो तो मैं ही महसूस करता है तो इसका मतलब मैं वहां पे है या वो संसेशन है वो मेधस के थुमे में जाता है हां मेधस के थुमे में जा रहा है अच्छा तो इसका मतलब जो मैं है और जो शरीर है उसके बीच मेधस है ने-री में मैं मेधस के माधियां से श्रीर के साथ सूछना अरुक नहीं के बीच नहीं कर रहे हैं क्योंकि शरीर के दूसरे अंगों में वही सुचना आदान पतान कर रहा है मैं के थुरू वो ठीक है बट मेधस है तो शरीर का हिस्सा शरीर हो मेरे बीच में है कहना ठीक नहीं है अच्छा मुझे ऐसा लगा मनला महसूस करते हुए न कि अच्छा सुच्छा उसके साथ बने हुए है उसका रिस्सा नहीं है मेधस के मातर हमसे आदान पतान कर रहे क्योंकि बाकी अंगों मि वो क्रियाशिलता नहीं है कि मेरे द्रवारी कर संकेत वह ग्रहन कर सकें को मैं टीभर ती इ Ärर नहीं हो पाएगा इतना जल्दी से होता है इतनी जल्दी होती है कि उसको मेहसूस करना तोड़ा समय लगता है हाँ तो इसको देखना इसको अबजर्ब करना यहीत योगिता बढ़ानी अपने और देखने में देखने ँषर दुस्रा देखनें कि संपूर्व्स लित प Radha के विग्स Keyser तो कि बुख देखने मेरी तो सिंफ यह नहीं देखना a करिया के अधार को भी देखना है पुझता है कि तो दिखता है कि उस क्या का एक संबंद है दूसरी जूसरी क्या कि रही आप धे आपिर अशनयं भ्राभकिन जंदने निया निंध्डित है। आंद इम्हार उतक दीखने में थे जित्ड को गैप्स हैं देखना देखने उसको कम करेंगे, हटाएंगे, गैप रही नहीं, जैसा है वैसा हम निजनतरता में देख पाएं, और दूसरा देखने की संपूर्ण वस्तु पर ध्यान को ले जाएंगे, तो अभी हम देखना शुरू करते हैं, तो विचारों पर ध्यान जाता है, वो भी जटके-जटके में गैप के साथ, ठीकि उसको भाव पर ध्यान जाता हूँ, जटके-जटके में गैप के साथ, अब ये कमसे कमें गैप को हटे, अडिक्षन में क्या भाव विचार चल रहा है दिखाई दे, और भाव विचार ही नहीं, बहुत कुछ और भी चलने की संभावना है, उसके भी ध एक विखली उसको शरीर को देखा जा सके, तो ये चक्र की प्रकिया किसी ने कल परसनल एक्पियेंस मुझे शेयर किया, कि मुलाधार चक्र जो है, उसमें उन्होंने एक ध्यान की बद्धती, बहुत ध्यान की बद्धती जो है, उसके माध्यम से, वो ऐसा कर पा रहे थे, और उसमें उसका healing process जो है, वो भी activate होता है, तो जैसा मैंने पिछले दिनों share किया था कि मुझे नी joint में problem था, तो मुझे लगा कि observe करने के माध्यम से, जो कि मैं सतत करी रहा हूँ, स्वहें को और शरीर को, स्वहें को माध्यम से शरीर को, तो उसमें अगर ऐसी कुछ भी प ये करना था था, तौन हम अभी वास्त विक्ता को जैसा है, वैसा देखने का नीड़ण नहीं कर पाते हैं, तो उसको हम नीड़ण को पुष्ट करें अपने अंदर, ठीक। उसमें जो भी सहयोग मिल सकता है तो ही फचे स्वाइशन चलनें से सहयोग मिल सकता है, और भी शा कि देखने का निर्ण मेरा होना और मेरी बढशी से अब देखुए हम तो यह मैं तो मज़ा हम की सहयों की रूप में जयसा आपने कहा इसको चेक्रेट में की और इसकाषग के रूप में तो देखना समय का क्या बढ़ानों के उसके रहता हो पर गठा ले आप है ना आपको भेट के देखने से नहीं मिल रहा हो ना करें किसी नहीं मिल रहा हूं ऑद पर लिदा है ना Ooooh पुल बात है देखने की एसे ज़िए वो निखा जा रहा है जी भईया, जी भईया धन्यवाद दिया, नमस्ते नमस्ते लिया इंसान को तो बना हुआ है, किसी नबनाया नहीं है जैसे हम अपना होमवर्क खुदी करते हैं, अपने आप नहीं होता है तो इंसान को फिर कैसे, इंसान कैसे बना फिर वो तो है पहले से तो प्रकृति की वियाफ्था करनुसार है तो इंसान को देखें, तो वहाँ पर दो चीजे हैं, मैं और शरील तो शरील के अपनी एक रचना है जो प्रकृतिएं व्योस्था बनी ही उसका नसारों रचना बनती रहती है, वीरचित भी होती है, टूचती भी रहती है, जैसे पेड़ पौधे हैं, तो देखे तो मिट्टी से बीच में अंकुरन हुआ, अंकुरन से पौधा बना, पौधे से बिक्ष बना, बिक्ष वापस जढ़ कर मिट्टी का एक हिस्सा हो गया, व्योस्था प्रकृतिएं बनी हुए, उसी तरह से हमारे शरीक लिए व्योस्था बनी हुए, भुरूर से शिशूद पन हुआ, फिर शिशूद से वयस्क हुआ, वयस्क बुढ़ा हुआ, फिर वाएक समय के बाद शरीर नस्ट हो मृत्य को पराप्त हो गया अब यहां पर दिखता है कि मानव में सिर्फ शरीर ही नहीं है मैं भी है और मैं एक समय पर असोसियेट होता है तो अभी हम असोसियेट ही है हम शरीर के ना तो हिस्सा है तो जब मानव गर्व में होता है शिशु गर्व में होता है एक समय के बाद ज एसा चार से पांच महीने के बीच में होता है, उस समय एक सेल्फ को अगिस्ट कर लगता है, फिर उसमें बहुत सरी अक्टिविटीज बढ़ जाती है, तो इसेल्फ असोसीएट हो गया, और वो सेल्फ असोसीटेट हो रहता है तिल देथ, जब देथ हो गया, शरीर मिट्टी म मिलिया, सेल्फ बना रहा, यह प्रकृतिम व्योस्था बनीगी, इसे का नुसार, शरीयात्रा चल रही है, इसे का नुसार, समाज परिवार चल देए, इसका जैसे सवाल ही है, जैसे स्कूल में दिखा दिया गया, कि पहला एडम और इव थे, तो इसका दिमाग ना वहाँ पर जाकर अटक गया है, कि पहला मानो कौन था, कि जब कोई सेल्फ किसी बॉड़ी की साथ ऐसोस्येट हुआ, और पहला हीमन बिंग बना, तो उसमें देखेंगे, अगर आप पुरी प्रकृति की व्योस्था को देखेंगे, तो पाएंगे कि एक एनिमल भीची होता है, जै होता है, भहाँ बीच सेल्फ और एक बडी है, और इनिमल के सेल्फ में डिवलप्मेंट की स्टेज़ दिखाई जेते हैं, किसी अनिमल का सेल्फ कम डिवफ्लप्र है, किसी अनिमल का से ज्याधा डिवलप्र जाज़ब्र जैसे आप अगर बंदरों को देखें और उसमें भी कई प्रकार के बंदर हैं तो इनको मानो तो हम नहीं कह रहे हैं तो यह जो काई है यह इसका जो सेल्फ है यह और डेवलप होके मानो शरी को चला सकता है तो मानो के तयार होने के पहले दिखता है कि पशु के रूप में यह इस और श्यूफ कहां से आगा लगा पिर वैसे तो हम लोग किताबों भी पढ़ते हैं उसके बहुत प्रमाणु केमिकल अपने को प्रमाण भी मिलते हैं अब इस सेल्फ कहां से आया तो एक संभानाती यह है कि यह जो इकाईयां है जिनसे जड़ इकाईयां बनीगी है अगर उस परमाणु में कोई ऐसा परिवर्तन हो जाए जिससे परमाणु की रचना आगे कभी बदले नहीं यह परिवर्तन संभाव है जब हम देखें तो एक्सेंज होता रहता है घंटे बढ़ते होते हैं बट किसी पॉंट पर ऐसा हो सब्सक्राइशन कंफिग्रेशन कंप्लीट हो जाए ताकि उसकी प्रचना में आगे कोई परिवर्तन नहीं तो ऐसा जब होता है तो इसकी संभा तो इसका मतलब यह है कि जैसे आपने कहा है कि चलिए हम सेल्फ का तो हम एक कंप्लीट जहां पर एटम के बाद आगे कोई विगटन या उसमें कुछ ना हो लेगिन शरीर तो फिर मानोगा फिर भी मॉडिफाई हो सब्सक्ता है क्योंकि इसमें तो घटा बढ़ते रहता है क है कि हमारा सेल्फ वही रहे हम हमारा आकार कुछ और चैंज हो जाता है तो बैलो जी पढ़ाते हुए ना कि हम जिस अंग का ज्यादा प्रयोग करते हैं उस अंग के रश्रम जल्दी परिवर्तन हो लगता है तो जैसे अभी हम बताते हैं कि वेस्टीजियल ऑर्गन पढ़ाते हैं बाइलोजी में तो पूछ हमारे वेस्टीजियल ऑर्गन है नाखुन है जो लंबे हुगा करते हैं अब अगर हमारा श्रम परशु की तरह होगा तो इसे बंदरों का देखें पूछ होती हैं तो कि दा हमारे में वो जीए घर्ती जा रही है हुँँ ठीक हभी तो शरीर की रचना में परिवर्तन हो रहा है आज भी हो रहा है जैसे हम लोग देख रहे हैं कि आज से अगर हम दो पिढ़ी पहले देखें तो कितना लोग पैदल चलते हैं उनके पैरों की बनावर्ट कमर की बनाव जाने हो इसनों कि आवाज से ख हम करते हैं तो अमारे बच्चों के बनावाथ और थोड़ी बदल एग thoughtful कूप्ट्र पे अगर हमको काम करना पड़े हैं तो Ăंके न होग घंटे मृष तो अमकर जाते आइख जातें फॉन दो अगर अगली पीडियो को वही काम करना है, तो शरीके बनाओ उसी अनुसार हो जाएगी. अचा, मेधास में भी काफी परवर्तन आता है, योगि बच्चे को मुझे लगता है कि मोबाइल की मुझे से ज्यादा नॉलेज है, छोटी उमर में. अगर बहुत पहले देखें, जब जंगल यूग हुआ करता था, जंगलों में मनुसर रहता था, घर नहीं बनाने की पिट्निक थी, तो हमारे शरीके बनाओट अलग प्रकार से थी. हाँ, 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 हाँ. हाँ, हाँ, हाँ. हाँ, हाँ. जिसमें यह बताया गया था कि पूरे विश्व में बहुत सारी युनिवरस्टीज के साइन्टेस्ट और फिजिसिस्ट रिसर्च कर रहे हैं, जिसमें अल्टिमेटली क्वांटम फिजिक्स जिस तरफ जा रही है, वो यही कहा जा रहा है कि एक्चुली जो पार्टिकल का लास्ट मिनिमल आप इस्ट्रक्चर कह सकते हैं, वो भी उसका एक्जिस्टेंस ऑब्सरवर पे डिपेंड करता है, और उनका अल्टिमेट जो डिशीजन जा रहा था वो इस तरफ था कि इस तरफ था कि डिजिस तरफ एक्चुली, और भी बहु सारी researches हो रही है, तो बच्चे के जो ये प्रशन है, वो अगर चाहें, तो इस तरह की चीजों को फॉलो करके, अपने analytical understanding और एक वैज्ञानिक पध्यती से उसको समझने का प्रयास कर सकते हैं, बस इतना ही share करना था, thank you भया. बिल्कुल ना करें, देकि अभी प्रजेंस आइंज बिल्कुल करकें है, क्वांटम में ये निकल कराया है, इस अचर्टैनिटी जी, अंसर्टैनिटी और ये भी भया, उसमें अगर अगर थीक से पढ़ा हो, या समझ में आया हो कि वो जो पार्टिकल है, उसका नेचर कभी पार्टिकल कभी वेव, और कभी एनर्जी, ये उसका टू इस्ट्रुक्चर जैसी कोई चीज उनको अभी अभी अब्सर्वेशन में नहीं आ पा रही है, और ये आर वर कमिंग तो देकि अचर्टैनिटी जी, अब इनको कुछ भी समझ में निया, एक समय, 19th century में, ये असा कि जो प्रेजेंट साइन्स है, तो हम पुरी अफ्टिक को समझ सकते हैं, लोगों नहीं तो कहना शुरू किया कि अफ्टिक तुम्हें हर अगली भष्णा को अपेटिक कर लेंगे, तो को उनको का चातनने का पता नहीं था, अब जड़ की सीमा में ही उनको बहुत सारी कशन कि जो अब जर्व है, वो अब जर्व पर टीपेंड कर रहा है, तो अभी तो इसको इनए सेटल कर पा रहे हैं, अब उसमें क्या हुआ कि जब नहीं सकते हैं, हम जड़ के दारे में, तो हम किसी तरह से वहां से रास्ता निकालते हैं, चैतने को जोड कर, वह भी चैतने जब तो हम जब सकते हैं, उसको अंभी लेसा हो, बकिन इसमें बश्रादे, बखिन कर रहे हैं, बिलकुल बिलकुल बखिया, लेकिन इसमें इतना…. जो विदान्तिक थियोरी है वो उस पर बिल्कुल सटीक बैठ रहा है। प्रभाव को यंत्र से नहीं देख सकते हैं उसको इतनी इमांदारी से स्विकार लें उतना अच्छा उतना समय बचेगा पैसा बचेगा शोड़ का अब क्या होता है कि जब वह फफ जाते हैं तो फिर हम कुछ टेक्स्ट्बूक लेकर आते हैं जिसको हम पहले से ही नकारे रह नहीं होते हैं कैसे वे उतन का व्यदाओ के दहर फोजाएगा इस संसे घारा को आथी है उसको भी जाँस नहीं पारा है उसको भी एक्स्परिमेंटिलियॉ अपने से मेख से टेस्ट्रेय से चेस्ट निकितूरे से निकंट लेगा ये बात पर दो दोससे सालों से हो रही है है कि जब हम यहां फ़स्टे तो वहां जाते हैं वहां फ़स्टे यहां आते हैं तो इतने इंटरपेटेशन ही रहा जाएगा यह बात फोरी है कि जो बीशन. आर्ण। आर्ण। क्योंकि जो अर्थ दे रहे हैं अपने संसकार के साथ जोड़का दे रहे हैं और इसमें समझना शामिल अगर नहीं है तो अर्थ बदलता रहेगा कुछ न कुछ हम कहते रहेंगे और यह अंगोई एक्साइज जैसा हो गया है और वो अपनी सीमा को स्विकार नहीं पा रहे हैं कि अभी हम पूरे अश्टितु को जड़के माध्यम समझने का प्रयास कर रहे हैं और विधिया काम नहीं करेंगी त्योंकि अस्टितु में शुन्न है उसको जड़के माध्यम सन दिखेगी, अब वो ऐसे ही हो गया है कि उस जड़ की सीमा में हम संपुन को देखने का प्रयास कर रहे हैं, और स्विकार भी नहीं पारेक नहीं देख सकते हैं, तो नहीं ने इंटरप्टेशन देते हैं, तो नहीं पिर कभी होता है कि साइन्टिफिक मेथाड विलवार कभी मिढक जाते हैं, मिढक जाते हैं, तो ये डोलन्च चलता रहता है. बहिया, लेकिन एक प्रशन ये जरूर उठता है, जैसे जो प्रकृति में हमने कहा दो ने प्रकृति में एक Εक ओर्डर है, तो उस orde को मेंतेइन करने करने वाला कोई तो विवस्था होगी, कि आटोमेटिक ओर्डर है, ये चीज थोड़ा सा समझने में दिक्कत है, क्योंकि वो ओर्डर लगातार चेंज हो रहा है, विहेवियर प्रकृतिका चेंज हो रहा है, जी, ये कोई तो होगा, ये हमारा अपना एक दियावाएक और्फ है, हम ये को नहीं देख पाते हैं, कि श आती है, जो स्वताह ही प्रकट हो गई हो, और स्वताह सब कुछ होने लगा हो, किसी ने उसको बनाया हुआ होता, ये मोबाइल है, तो कहीं से किसी ने शुरू किया, जी, तो हम अपने अप्जर्वेशन को चैलेंज क्यों नहीं करते हैं, नहीं, अगर अगर अप्जर्वे के तो हमारा सुभाव भी नहीं बनता, तो इतनी बड़ी प्रकरती, इतना सारा व्यवस्था कैसे बना, वो प्रश्न थोड़ा बार-बार मन में आता है, तभी क्या हुआ, कि एक साइंस पसा हुआ है, प्रिजेंट साइंस, वो जड़ क्रिया को लेकर है, हम थोड़ आगे पढ़ें, हम जड़ चैतनी दोनों क्रिया को देख रहे हैं, बट जो क्रिया शुन्य है, इस पर धिहानी नहीं गया है, हमारे उब्जर्वेशन में ही नहीं है, तो उसके लिए हम उपन रहें, कि इस क्रिया शुन्य को भी देखना है, अब क्रिया शुन्य को न देखते वे क्रिया के दाइरे में जब भी हम चीजों के एक्स्प्लिन करने जाएंगे, तो जितना हमारा पहले से उब्जर्वेशन है, उसके बेचिस पर करने का प्रयास करेंगे, वो एक अलगतर के इंटर्प्टेशन की प्रॉलम है, साइंस में एक इंटर्प्टेशन है कि वहाँ फ हैं, जैसे हम कहते हैं कि सब कुछ करने वाला कोई है, जो उपर से कर रहा है, ठीक है ना, जितने अपराद हो रहे हैं, फिर वही कर रहा है, जितनी अवेस्था फैलरे फिर वही कर रहा है, जो सुन्दर रचना अगर वही बना रहा है, तो बिगाड़ने वाला भी वही है, प्रिया में क्यों नहीं कहते हैं? अपनी समझ बढ़ाने यही जेँख बात हैं तो यह हम open रहें कि क्रिया शुन्ने भी है सिर्फ क्रिया नहीं है तो प्रिया शुन्ने को भी हम देखेंगे समझेंगे इसको भी हम अपने दारे में जोड़ ले समझने के दारे में और फिर हम जो अभी interpretations हैं उसको हम विशलेशन करेंगे, उसको समझने का प्रयास करेंगे. बढ़ आदिदी? तो बहुत अच्छा है. तो बहुत अच्छा है. इसको हम लोग अबजर्व करें अपने आपने. और यह हमारे लिए असाइन्मेंट है अच्पिन. फिर हम लोग कल इसको और जाचा करेंगे. सभी को धन्यवाद, सभी को नमस्ते.